नमस्कार दोस्तों, मैं दिनेन्द्र तोमर आप सभी का स्वागत करता हूं MPOnline CSC Business Training के इस चैनल पे। सबसे पहले मैं आपको ये दो वेबसाइट दिखाने वाला हूं। यहां पर अभी आप मेरे पीछे ये वेबसाइट देख रहे हैं, Birth and Death Certificate. इसके बाद यहां पर जस्ट साइड में एक और वेबसाइट है, मतलब ये दोनों वेबसाइट यहां पर दिख रहा है आप, सिविल रजिस्ट्रेशन सिस्टम। ये वेबसाइट यहां पर है सिविल रजिस्ट्रेशन सिस्टम की, ये है सिविल रजिस्ट्रेशन सिस्टम की Birth and Death Certificate. सारी जानकारी आपको यहाँ पर, सारा पूरा फॉर्म का स्ट्रक्चर जो है यहाँ पर भी वही है, यहाँ पर भी वही है। अंतर अगर देखा जाए तो यहाँ पर एक ये आज़ादी का अमृत महोत्सव ये लिखा हुआ है, यहाँ पर वो नहीं लगा हुआ है, ठीक है। बाकी वेबसाइट जो है बिल्कुल सेम टू सेम यहाँ पर है। अब यहाँ पर अगर हम देखें, यहाँ पर डिफरेंस थोड़ा सा आपको दिखाना अगर मैं चाहूंगा, यहाँ पर जैसे होम है, अबाउट सीआरएस है, ORGI है, कॉन्टैक्ट अस दिखा है, ठीक है। चलो ये वाली वेबसाइट में कॉन्टैक्ट अस में जाता हूं तो यहाँ पर आ गया सॉफ्टवेयर सपोर्ट टीम और ईमेल आईडी और चीफ रजिस्ट्रार और सारी चीजें यहाँ पर आपको दिखाई देने लगी है। ये दूसरी वेबसाइट है, यहाँ पर कॉन्टैक्ट अस में जाता हूँ तो यहाँ पर आ रही है 404 एरर आ रही है, ठीक। इसके अलावा और भी आप बाकी जो ऑप्शन दिख रहे हैं यहाँ पर आप बाकी ऑप्शन में भी क्लिक कर करके चेक कर सकते हैं, ठीक। अब यहाँ पर एक बार वापस मैं होम पेज में आता हूँ और ये दोनों वेबसाइट आपके सामने है जो बिल्कुल as it is same to same है, लेकिन इन दोनों में से एक वेबसाइट है जो गवर्नमेंट की वेबसाइट है जो अभी यहां पर ओपन है। आपको मैं यूआरएल दिखा रहा हूं, ये लिखा हुआ है C R S O R G I dot G O V dot in, ये है गवर्नमेंट की वेबसाइट। और जो दूसरी वेबसाइट है ये लिखा हुआ है baby birth dot X Y Z. अब आप मुझे ये बताओ इन दोनों में से कौन सी वेबसाइट वैलिड है या सही है? सभी का कहना होगा कि सर जो जी ओ वी डॉट इन वाली है, गवर्नमेंट वाली वेबसाइट, उसके बाद भी लोग इस वेबसाइट का स्ट्रक्चर देख के, इस वेबसाइट के स्ट्रक्चर के अलावा यहाँ पे जो फैसिलिटी ये दे देते हैं उसके नाम पे लोग इसमें फंस जाते हैं। जैसा कि थंबनेल में आपने पढ़ा, 5 मिनट में बर्थ और death certificate आपको मिलने वाला है। सेम यही चीज लोगों को बताई जाती है और इसके आधार पर लोग इसकी आईडी लेते हैं, इसके लिए पैसे जमा कर देते हैं और पैसे देकर यहां से वो प्रिंट पोर्टल ले लेते हैं। मैं प्रिंट पोर्टल के बारे में पहले भी आधार से रिलेटेड जानकारी एक बार दे चुका हूं, आज भी बता रहा हूं। कारण यह है कि ये इलीगल है, ये गैर कानूनी है जो आप कर रहे हैं कि आपने किसी गवर्नमेंट सरकारी वेबसाइट की बिल्कुल एज इट इज कॉपी बना ली है और इसके नाम पर लोगों को गलत तरीके से प्रमोट करके आप लोगों को यहाँ पर ये दे रहे हैं वेबसाइट और उसके बदले पैसे ले रहे हैं। यहाँ पर ये जो गवर्नमेंट वेबसाइट है, यदि आप यहाँ पर साइन अप करने जाओगे तो यहाँ पर साइन अप का एक भी चार्ज नहीं लगता। यहाँ पर प्रोसेस क्या होती है कि आप यहाँ पर कस्टमर को रजिस्टर करें। कस्टमर रजिस्टर करने के बाद कस्टमर का जो भी फॉर्म है, चाहे वो death certificate का हो, चाहे वो birth certificate का हो, उस फॉर्म को फिलअप करें। ये डेटा जाएगा कहां पर, जो भी आपका नगर निगम है, नगर पंचायत है, नगर पालिका है, जो गवर्नमेंट ऑफिस है जहां पर जन्म और मृत्यु विभाग होता है, वहां पर डेटा जाता है, वहां से वेरीफाई होता है डेटा, उसके बाद आपको सर्टिफिकेट इशू किया जाता है। ये प्रोसेस है। लेकिन क्या इस वेबसाइट में ये प्रोसेस फॉलो की जाएगी? बिल्कुल नहीं, क्योंकि ये क्या है, ये है प्रिंट पोर्टल। प्रिंट पोर्टल का मतलब हुआ आपने जो जानकारी जैसी भरी वैसा आपको एक ब्लैंक पेज में, मतलब जो पेज है बैकग्राउंड जिसका आ, सरकारी का जैसे रजिस्ट्रे, रजिस्ट्रेशन होता है, जैसा पेज बनता है, वैसा पूरा एक नकली बैकग्राउंड बनाया गया है, उसमें नकली साइन किए गए हैं और उसके बीच का डेटा डिलीट कर दिया गया है। अब जो भी डेटा आप यहां पे भरोगे वो उस पेज में जो सरकारी बैकग्राउंड लेके बैठा हुआ है पेज, उसमें सारा डेटा आपका चिपक जाएगा और उसको प्रिंट निकाल के आपको दे दिया जाएगा। तो क्या ये वैलिड कहलाएगा? अगर मैं आपसे कहूं कि आप, कोई व्यक्ति आपके पास आता है, वो आपसे कहता है कि भैया ये चीजें हैं मेरे पास, ये पूरा डेटा है, आप इस डेटा को लो, एक पेज के बैकग्राउंड में ऊपर सरकार का एक तो सिंबल लगा दो, नीचे एक साइन बना दो और यहाँ पे ये डिटेल लिख दो और बीच में मेरी जानकारी भर के मेरे को प्रिंट करके दे दो, तो क्या वो सर्टिफिकेट वैलिड होगा? क्या वो सर्टिफिकेट मान्य कहलाएगा? क्या वो सर्टिफिकेट लीगल कहलाएगा? बिल्कुल नहीं कहलाएगा, वो इलीगल कहलाएगा। क्योंकि आपने अगर फोटोशॉप करके ऐसा कोई जानकारी किसी को दी है तो आप गलत काम कर रहे हैं। और ये जो प्रिंट पोर्टल है ये भी वही काम कर रहा है, बस अंतर यह है कि ये वेबसाइट के माध्यम से प्रिंटिंग करके दे रहा है और आप फोटोशॉप के माध्यम से। अगर कल को वो सर्टिफिकेट किसी सरकारी दफ्तर में फर्जी पाया गया, किसी सरकारी दफ्तर में उसकी जांच की गई और वो वहां पर चेकिंग में गलत पाया गया, तो हो सकता है कि आपको भी गिरफ्तार किया जा सके, आप पर भी कानूनी कार्रवाई की जा सके, क्योंकि ये सरकारी वेबसाइट का आप बोल सकते हैं बिल्कुल कॉपी बनाई गई जो कि 110% इलीगल है। ठीक है, तो इस प्रकार के पोर्टल से बिल्कुल सावधान रहिएगा, ऐसा बिल्कुल कोई भी पोर्टल आप नहीं लेंगे। अभी मैं इससे रिलेटेड और भी प्रूफ आपको दिखाने वाला हूं। सबसे पहले तो मैं यहां पर लॉगिन करके ही आपको दिखाऊंगा। यहां पर हमारे एक स्टूडेंट हैं, ठीक है, और जिन्होंने यहाँ पर इस चीज को ले लिया है, इस आईडी को इन्होंने लिया हुआ है। और आईडी लेने के बाद यहाँ पर इन्होंने मुझे बताया कि सर मैंने ऐसी ऐसी आईडी ले ली है, और मैंने इनको मना भी किया कि भैया ऐसा क्यों किया आपने। क्या होता है आज के समय में ना बहुत सारे लोग, देखो अब ये जो है ना, मैं यहाँ पर आपको दिखाता हूँ, लॉगिन करके दिखाता हूँ। ओके, तो ये हो गया है लॉगिन। अब लॉगिन होने के बाद ये देखो, ये प्रिंट पोर्टल है। यहाँ पर लॉगिन होने के बाद जो जानकारी दिख रही है ना, ये प्रिंट पोर्टल की जानकारी। यहाँ पर birth certificate लिखा है, इसमें गए, बर्थ एप्लीकेशन लिखा है, यहाँ पर गए, यहाँ पर birth certificate apply करना है, नाम भर दो, आधार नंबर भर दो, जेंडर भर दो, डेट ऑफ बर्थ भर दो, जन्म तिथि क्या है यहाँ पर, यहाँ पर फिर से लिख दो, इन वर्ड्स में लिख दो, जन्म स्थान लिख दो, फादर नेम, पिता का आधार, माता का नाम, माता का आधार, स्थायी पता, जन्म के समय पता, पंजीकरण, स्टेट सिलेक्ट करो, हॉस्पिटल सिलेक्ट करो और इसको यहाँ से बना लो। तो यहाँ पर एक कोई भी एक फेक नंबर आपको जनरेट करके दे दिया जाएगा। तो ये सर्टिफिकेट जो है ये 200% फेक है, ये खाली प्रिंट पोर्टल ये आपको प्रिंट करके देख रहा है, ये कोई गवर्नमेंट वेबसाइट नहीं है। और इस प्रकार के वेबसाइट के चक्कर में लोग बार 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 फंसते रहते हैं। मैं आप सभी से कहूँगा कि ऐसी चीज़ों पे बिल्कुल नहीं फंसेंगे आप लोग, ठीक है। यहाँ पर आप देख पा रहे हैं, यहाँ पर आ, मैं उनका एक रिकॉर्डिंग भी मैं आपको सुनाना चाहूँगा। ये जो रिकॉर्डिंग यहाँ पर है, मैं आपको यहाँ पर एक रिकॉर्डिंग भी सुनाऊंगा।
जब भी लोड लोगी, ठीक है, हमें सेंड कर देना, हम आपको डला देंगे। तीन सौ का छः सौ, चार सौ का आठ सौ, ऐसे करके, ठीक है, सबको डला देते हैं। और आप जब भी birth certificate बनाओगे, बैलेंस जब भी लोड लोगी, हमें भेज देना उसी नंबर पे, और स्क्रीनशॉट हम देख के और इसी नंबर से हम डला देंगे, ठीक है।
तो यहाँ पर इनका कहना है कि जब भी इनको रिचार्ज करना पड़े, क्योंकि यहाँ पे अब रिचार्ज होगा, ये तो लाइफ टाइम हो गया, अब रिचार्ज करना पड़ेगा। रिचार्ज करने के लिए क्या करना पड़ेगा, जैसे ये पाँच सौ रुपये उनको देंगे तो वो पाँच सौ का क्या करेंगे, हज़ार इनको रिचार्ज करके वहां पर दे देंगे, चार सौ देंगे तो उसको आठ सौ रिचार्ज करके दे देंगे। ये इनकी प्रक्रिया है। इसके बाद इन्होंने एक ये भी भेजा कि सर ये इनका व्हाट्सएप ग्रुप है, आधार मैनुअल डुप्लीकेट। ये आप देख पा रहे हैं यहाँ पर जो स्पेलिंग है वो स्पेलिंग तक सही नहीं लिखी गई है। मतलब ये ऐसे अनपढ़ लोग हैं जो सिर्फ पैसे कमाने के लिए ये काम कर रहे हैं। और इसके अलावा यहाँ पर एक और चीज मैं बताऊंगा जो सबसे बड़ी इनकी चीज है, वो ये एक मैसेज यहाँ पर आ रहा है। इन्होंने बताया कि सर मुझे ये लोग बोल रहे थे कि हमारे साथ मिलकर काम करो और केनरा बैंक के कस्टमर को ऐड करो, हमारे पास ऐसा सॉफ्टवेयर है कि एक दिन में 10 से बीस हजार रुपए कमाते हैं। मैंने बोला सर कैसे उन्होंने आ, कैसे उन्होंने बोला बैंक से पैसे ट्रांजैक्शन करके करा के बैंक से पैसे निकालने का काम। मैंने मना कर दिया, सर सॉरी, मैं ये काम आपके साथ, तो जो हमारे ये स्टूडेंट है इन्होंने मना कर दिया कि नहीं कर सकते, लेकिन इनकी हिम्मत आप देख सकते हैं, ये डायरेक्ट यहाँ पर बात कर रहे हैं कि उनके साथ मिलके काम करो। ये एक दूसरों के बैंक अकाउंट से पैसे निकालेंगे और दिन का 10 से पंद्रह हज़ार कमाएंगे, 10 से बीस हज़ार कमाएंगे। मतलब ये एक प्रकार से टोटली लोगों से फ्रॉड कर रहे हैं। और लोगों की हिम्मत देख सकते हैं आपकी, ये लोगों को ज्वाइन करवा रहे हैं कि आप हमारे साथ जुड़ो और ये काम करो, लोगों के पैसे निकालो और अपन ये पैसे कमाएंगे। तो ये इस प्रकार के लोगों से सावधान रहें, इस प्रकार के लोगों के साथ आप ना जुड़ें। लोग आज के समय में क्या कर रहे हैं कि शॉर्टकट के चक्कर में कि यार मैं ज़्यादा पैसे कमा पाऊंगा, जल्दी पैसे कमा पाऊँ। ऑनलाइन वालों से भी मैं कहता हूं, जितने भी एमपी ऑनलाइन वाले, सीएससी वाले हैं, उन सभी से मैं कहूंगा शॉर्टकट पे मत जाओ। जो तरीका है, जो प्रोसेस है, जो गवर्नमेंट ने डिसाइड किया है कि किस फॉर्म को कैसे भरना है, उसी प्रोसेस से फॉर्म को भरो, चाहे 10 दिन लगे चाहे 20 दिन लगे, लेकिन प्रोसेस वही होनी चाहिए। आप जल्दी करने के चक्कर में किसी प्रिंट पोर्टल या किसी ऐसी वेबसाइट से बिल्कुल काम ना करें जो गलत है। इससे आपका, आप 10 रुपए कमाने के चक्कर में काम कर रहे हो, उस 10 रुपए के चक्कर में आपको 10 साल की जेल भी हो सकती है, आप समझ सकते हैं। इसीलिए आप सभी से निवेदन है कि इस प्रकार का काम बिल्कुल ना करें, जो वैलिड है, जो सही तरीका है, उसी प्रकार से काम करें। अगर वीडियो आपको पसंद आया तो ज्यादा से ज्यादा लोगों तक शेयर करना, चैनल पर नए हैं चैनल को सब्सक्राइब जरूर कर लेना। मिलते हैं अगले वीडियो में।